नमस्कार, आप देख रहे हैं Cook With Renuka.
फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं जलजीरा। गर्मियों के मौसम में ये हमारे पेट को ठंडा रखता है और डाइजेशन को भी बहुत ही बढ़िया रखता है। तो आइए बनाते हैं हम जलजीरा। जलजीरा बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसके लिए एक हम एक सिरप बनाएँगे। सिरप के लिए हम क्या करेंगे, इस पर रखेंगे एक पैन और उसमें डाल देंगे आधा कप पानी। इसमें आधा कप पानी डाल दिया मैंने। अब इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई कप चीनी। ये चीनी मैंने डाल दी। हम जब शरबत बनाते हैं तो हम इसमें चीनी डालते हैं। चीनी डालने में, घोलने में बहुत टाइम लगता है, इसलिए ये सिरप आप बना के रख लें, पूरी गर्मी भर के लिए बना के रख सकते हैं। और जब भी शरबत पीने का मन करे तो बस ये डालें सिरप और शरबत बना लें। बहुत ही अच्छी ढंग से और जल्दी बन जाता है। देखिए उबल के एकदम बॉयल हो गया है और बॉयल होकर गाढ़ा हो गया है। अब इसे हम थोड़ा ठंडा करेंगे और इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। ये छोटे ग्लास में मैं निकाल रही हूँ क्योंकि मैंने दो ग्लास के लिए ये सिरप बनाया है। आप ज़्यादा भी बना सकते हैं और गर्मी भर के लिए फ्रिज में बना के रख सकते हैं इसे। ये बन के सिरप तैयार हो गया है। अब इसके बाद हम बनाते हैं जलजीरा। तो एक, एक बोल लिया है मैंने, इसमें डाल लेंगे हम एक गिलास पानी और फिर एक गिलास पानी जो मैंने लिया है वो वही ठंडा मटके का भी आप ले सकते हैं, फ्रिज का भी ले सकते हैं, जो पानी आप लेना चाहें, सादा पानी भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम जो हमने सिरप बनाया था वो दो से तीन चम्मच वो सिरप डाल देंगे हम इसमें। चीनी की जगह हम इसमें सिरप डाल रहे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच से भी कम सफ़ेद नमक और उसमें डाल देंगे दो चम्मच नींबू का रस। नींबू का रस से बहुत ही बढ़िया इसकी खुशबू हो जाती है। ये डाल दिया। अब इसमें हम डाल देंगे आइस, आइस क्यूब जो है वो डाल देंगे और अच्छी तरह घोलते हुए इसे मिक्स करेंगे, जैसे मसाले और सिरप और सारे पानी वगैरह और जो भी चीज़ें मिलाई हैं हमने वो अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। जी, घोलते हुए मिलाना है, थोड़ी देर तक इसे मिलाते रहना है। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं क्योंकि जो जीरे हैं उसके दाने भी, भुना हुआ जीरा है, पिसा हुआ है, लेकिन फिर भी उसके जो दाने हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो आप उसे छान सकते हैं और अगर नहीं छानना चाहते हैं तो ऐसे ही इसे पी सकते हैं।
ये हमारा जलजीरा बन के भी तैयार हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पुदीने की पत्तियाँ। आप तुलसी की पत्तियाँ भी डाल सकते हैं इसमें, पुदीने की पत्तियाँ मैंने इसमें डाल दी हैं। और आप इसमें पत्तियों को पीस के भी इसमें मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसे ही डाली हैं। और अब इसको बन के बिल्कुल पूरी तरह से ये तैयार हो गया है हमारा जलजीरा। अब हम इसे ग्लास में निकाल लेंगे। ग्लास में हम सबसे पहले डालेंगे आइस क्यूब और पुदीने की पत्तियाँ और फिर डाल देंगे जो जलजीरा हमने बनाया है वो डाल देंगे। ये सभी के लिए, बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, सभी के लिए बहुत ही बढ़िया रिफ्रेशिंग ड्रिंक है और सबके डाइजेशन को अच्छा रखती है और बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। मार्केट से मिलने वाली जितनी ड्रिंक है उनसे सबसे भी ज़्यादा सुरक्षित है ये। ये हमारी रिफ्रेशिंग ड्रिंक जलजीरा बन के बिल्कुल तैयार है। और अब इसे नींबू से गार्निश कर देंगे और इसमें एक स्ट्रॉ लगा देंगे। ये जलजीरा रिफ्रेशिंग ड्रिंक बन के बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगली रेसिपी के वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।